अब गाज़ दिखते हैं question second of x is 14.3 question second क्या कहा रहा है if the median of distribution given below is 28.5 कहा रहे है कि कोई हमें जो nature distribution दीवी है न इसका जो median दिया हुआ है हमें वो दिया हुआ है 28.5 okay कहा है find the value of x and y कहा है कि जो x है यह हमारा x है और यह हमारा y है कहा है इन दोनों की value निकालके दिखादा हूं मैं तो सबसे पहले जब भी guys median दिखता है ना मुझे जब भी median दिखा होता है सबसे पहले मैं क्या गाम करता हूं median का formula लिखता हूं मैं आपको बताता हूं कि मैं कैसे question करता हूं okay median का formula क्या होता है l plus n by 2 minus cf upon में f into my edge okay सबसे पहले मैं medium का formula लिखता हूं और median में मुझे सबसे पहले क्या ची होता है cumulative frequencies यहां पे median निकालने के लिए मुझे cf दिख जाए है आप इम फॉर्ण में तो सबसे पहले मुझे क्या ची होता है cumulative frequencies उसके बाद ही मैं और कोई काम स्टार्ट करता हूं ठीक है सबसे पहले लिखेंगे हम यहां पे cumulative frequencies cf तो cumulative frequencies कैसे निकालते हैं मैं आपको इससे पहले वाले question नहीं बता आप अभी बता रहा हूं सबसे पहले का लिखते हैं frequency को ऐसे कैसी यहां पे 5 लिख देते हैं सबसे पहले वाली frequency जो होती है उसको ऐसे कैसी लिखते दें उसके बाद नीचे वाली प्लस करते हैं 5 प्लस X फिर यह 5 प्लस X 20 घृक है 5 प्लस X उट्यwości फिर इसे ही 5 प्लस X प्लस 19 प्लस 15 ऐसे ही सम्म्म प्लस करते रहते हैं तो यह कितना आँँगा देखू अब इसको प्लस कर सके लेख दो डिरेक्ट 5 प्लस 20 कितना आजए भाद 25 प्लस X ठीक है 5 और 20 में प्लस कर दिए 25 प्लस बॉनिके निचे वाला प्लस करते रहें कि इसके बार नीचे वाला प्लस करते रहें अब उसके बाद का देगा इसमें में मुझे दिया हो देखो 28.5 तो यह में में जगे 28.5 डाल दोगा एल के जगह अब मैं सब की सब की सब की वैलियो निकालऊंगा फिर इससे मैं कुछ निकाल दोगा ठीक है तो ऐल की वैल्यो कहाईगी ऐल मुझे ची होता है lower limit of median class तो मुझे सबसे पहले क्या निकालना है मीडियन क्लास होता है तो मीडियन देखती है मुझे याद आया कि मीडियन क्लास निकालनी होती है तो मीडियन क्लास निकालो सबसे पहले अब मैंने आपको पताया था मीडियन क्लास कैसे निकलती है Middle class कैसे निकलती है सबसे पहले हम क्या करते है N by 2 N by 2 निकलते है N क्या होता हमारा जो Frequesas. n gonna run 60 Ñ n का 60 Ñ 2 निकलते है तो कितना अगर 30 तो N by 2 आगए हमारा 30 तो अब इस 30 को ना हम पिछले sich Links में क्या करते है फिछले Kaushin में जव वखने कोशन फस्ट कियए था है, हमने जब फ 있거든요 फिल्मने cf निका लाता, cf कैसे आयता हमारा, 30 को न हमने देखा था कि 30 से ज़स्ट बड़ी इ स्खहा किनिलिट फरक्वएज्वनिसी कौन सी है हमने 교़्मार थू आया था, उसमें हमने क्या किया था, कि उसको न हमने CF में देखा था कि इससे जस्ट बड़ी frequency कौन सी है question first खोल के देखने ना चाहिए हमारा जो भी unbatt हुआ था उसको न हमने CF में देखा था कि उससे बड़ा CF कौन सा फिर उसको हमने CF ले लिए था CF is equal to यह वाली फिर median हमारी पूरा median class आगी थी हमारी उससे आपको याद हो और आपको याद नहीं है तो पिछला question खोल के देख लो एक बार जो भी हमारा n by 2 आया था उसको उससे बड़ी ना हमने CF देखी जैसे ही कोई यह है तो इस पूरी क्वारी class को हमने median class ले लिए था पर इसमें हम seef कैसे देखें बता ओ seef हम देखी ने सकते 40 प्लस x है हमें x की value सब्सक्राइब इसमें 25 plus x है 5 plus x है x की value हमें पता हो तब ही तो देखेंगे कि यह 30 से बड़ा है या चोटा है या जस्ट बड़ा या जस्ट छोटा है तब ही तो देख वाएंगे हमें पता ही नहेंगे 30 से बड़ा गूंसा चोटा इसे से पता पाँ आप नहीं लग पा रहा तो हमारी median class कैसे आगी देखो अब ध्या coral से देखो इसमे अमारी डेक्ट हमें median class दीये χोगे कि कोशन में हमें median थैग siete 20 गमात त्वी अजह त्वी कों्सी class की बीच में हम जो भी हम्टि समय होता है तो हम क्या है getting paying क्लास के बीच में लाइख करब क्लास के वीच में लाइकła क्लास 20-30 की बीच में लाइख लग तो आएगा लेगा हमारी अभाश है आउनकोच क्लास को बतstal कर लिए मेरा L में सब कुछ तो इसकी lower limit का है 20, 12 कितना आगे हमारा, 20, ठीक है, n by 2 मैंने निकाला था है यहाँ अब धर्टी, ओके, cf क्या हुगा, अब देखो, cf होगा हमारा, जो median class होती है न, उससे उपर वाले को मैं cf लेता हूँ, तो मतलब cf होगा है, यह है, इस ही कोई लेते हैं हमेशा cf, इस वाले को cf नहीं लेंगे, जो हमारी median class है, इसका जो cf है, 25 प्लस x, यही तो है, 25 प्लस x, पर हम इसको नहीं लेंगे, इस से उपर वाला वाला जो होता है, उसको cf लेते है, तो cf होगा हमारा, 5 प्लस x, cf भी आगया, इस formula के मैं सारी values न आएगा हमारा, इनके बीच का difference, सबकी बीच का difference 10 है, 0 to 10, 10 to 20, ठीक है, किसी भी अपर में से lower वाली limit minus कर दिया, गरो 10 में से 0 होए 10, 20 में से 10 के 10, सबकी 10 ही आ रही है, तो h के आगे हमारा 10, h होता हमारा height of class interval, ठीक है, तो h आगे 10, अब इसको इस formula पूट कर दो, तो कितना आ जाएगा, median कितना दिया हो है हमारा को 28.5, तो यहां लिख दो, median की जगा 28.5, is equal to L की जगा क्या लिखना है, L कितना है हमारा 20, okay, 20 plus n by 2 की जगा, n by 2 की value लिख दो, 30 है हमारे n by 2 की value, 30 minus cf, cf कितना हमारा 5 plus x, okay, upon में f, f कितना हमारा 20, 20, in 2 में h, h है हमारा 10, okay, अब इसको solve कर दो, 28.5 is equal to 20 plus 30, minus का 5, minus का x में इस bracket खोल रहा हम ना, ठीक है, फिर minus का पूरी bracket में multiply हो जागा, minus का 5 हो जागा, और यह minus x का multiply हो तो minus x हो जागा, ठीक है, बाकी नीचे ऐसे का ऐसी 20 बचा, into my x, बस मैंने bracket, oh sorry, into my 10, bracket बस मैंने खोल दिया और कुछ नहीं किया, यह 0 से 0 cancel, okay, बाकी अब जो बचा उसको ऐसे का ऐसी लिग देते हैं, कितना हमारा, 28.5 is equals to 20, plus 30 में से 5 या 25, minus का x, divided by 2, यही बचा मेरा, okay, अब इसके बात करूँगा, मैं, इस 20 को ना, इस साइड ले जाओंगा, इस equals to का इस साइड ले जाओंगा, तो यह negative का जाओगा, 28.5 minus का 20, बाकी is equals to में जो बचा ऐसे का, ऐसे ही, 25 minus x divided by 2, बस इस 20 को मैं इस साइड ले गया, ठीक है, तो यह बारा 20 negative में हो जाओगा, दूसरी साइड जब भी, इब भी equation के दूसरी साइड कोई भी चीज जाती है, तो तो negative के हो जाती है, ठीक है, cross multiply में ऐसा नहीं होता, बस, देखो, 28.5 में से 20 minus किये, तो कितना जाओगा, 8.5, 28.5 में से मैंने 20 minus कर दिया, इस एकोस टू, 25 minus x divided by 2, ओके, अब इस 2 को cross multiply कर देंगे, 2 को उपर ले जाएंगे, 8.5 and 2 में 2, बस cross multiply में कभी sign chain नहीं होता, जैसे अब देखो, यह 20, इस साइड गया था, तो इसका minus 20 हो गया था न, अब हम 2 को भी तो इस साइड लेके जा रहे है, 8.5 and 2 में 2 is equal to 25 minus x, 2 को इस साइड लेके उपर, पर जब भी हम cross multiply करते हैं तब कभी sign chain नहीं होता, ठीक है, याद रख लेना, बस जब हम इसको ऐसे लेके जाते हैं, इसको इदर लगे जाते हैं, तब आता है sign, जब भी हम cross multiply करते हैं तो ऊपर नीचे, तब sign नहीं बदलता, ओके, वैसे sign बदल रहा, देखो यहाँ पर टोटी, जब मैं इदर लेके गया, तो sign बदला मैंने, जब मैंने cross multiply किया, तब मैंने sign नहीं बदला, 2 ऊपर को ऊपर ऐसे लेके, ओके, यह चोटे-चोटे concepts याद रखा करो, अब 8.5 and 2 में 2 कितना हो जागा, 17 is equals to 25 minus x, अब इसकी x की value निकाल दो, minus x कितना हो जागा, यह x को इदर ले जाओ, x को इदर ले जाओ, is equals to 25 minus 17, 17 को इसरेड ले गया, x को इसरेड ले गया, 17 इसरेड जागा, minus x इसरेड जागा, देखो, अब गाज मैंने आपको पिछले कोशन में एक बात बतायती है, आपको याद होगा, कि जो मेरी frequencies का total होता है, वो किसके equal होता है, cumulative frequencies जो आई होती है हमारी, उसके end वाली term के, यह दोनों हमेशा equal होते हैं, यह दोनों, ठीक है, मैंने आपको पिछले कोशन में बतायती हैं, अभी भी बता रहा हूं, तो इन दोनों equal होते हैं, तो हमें इसको लिख देते हैं, equal, 60 is equals to, is equals to 45 plus x plus y, यह दोनों equal होते हैं, तो मैंने इनको ऐसे गाइस equal लिख दिया, ओके, तो अभी यह 45 को इदर ले जाओंगा, तो कितना आजएगा, 60 में से minus कर दिया, 45 is equals to x plus y, तो x plus y की कितनी value आजएगी मेरी, x plus y is equals to कितना आजएगा, 60 में से 45 minus कर दो 15, 15, okay, x plus y की value 15 आगी, अब मुझे x की value पता है, अगर x की value इदर डाल दो, तो हमारी y की value आजएगी, x की value इदर 8 डाल दो, 8 plus y is equals to 15, तो y कितना आजएगा मारा, y आगा, 8 को इदर ले जाएगा, 15 minus 8 is equals to 7, तो y की value कितना होगी मारी 7, that's it, quotient खतम, ठीक है, y is equals to 7, तो x is equals to 8 आगया, और y is equals to 7 आगया, quotient खतम, ठीक है, ऐसे करते हैं, quotient है, that's it,